हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। तो आज की वीडियो का जो टॉपिक होने वाला है वो आपका ratio and proportion का एक क्वेश्चन है जो आजकल के एग्जाम में बहुत ज़्यादा देखा गया है। आपको पता है कि ये टॉपिक जो है ratio and proportion बहुत आसान है, लेकिन जो इसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो बनते हैं जो शायद हमने देखे ना हो या हमने देखे हैं तो हम उसका पैटर्न भूल जाते हैं किसके अकॉर्डिंग हमको करना है। ठीक है, तो जल्दी से कैसे करना है, क्योंकि कर तो सभी लोग लोग हैं। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि क्वेश्चन कर सभी लोग लेते हैं, लेकिन वही लोग आगे निकलते हैं जो कम समय में कर लेते हैं। ठीक है, तो आपको उन्हीं में से बनना है, आपको क्वेश्चन को कम समय में करना है। इसी वजह से मैं हर टॉपिक का, हर टॉपिक में जो भी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में बनते हैं उनके लिए हम आपको शॉर्टकट बताएंगे, चीज़ें कैसे आपको करनी है। तो सबसे जो सबसे पहले जो क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है, इस क्वेश्चन को हम लोग कई यानी कि दो मेथड से देखेंगे। जो बेसिक तरीके से कैसे किया जाएगा उसको हम लोग देखेंगे एंड हम इसको जल्दी से कैसे करेंगे उसको देखेंगे। तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और हम आपके लिए इसी तरह वीडियो लाते रहें। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है आपको। अब देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी है। तो आपको क्या बोला गया, एक अनुपात बी अनुपात सी आपको निकालना है। ठीक है, तो आपने इस तरह के जो मोस्टली क्वेश्चन किए हैं उसमें क्या दे रखा था, उसमें आपको दे रखा होता था ए अनुपात बी आपको वैल्यू दे रखी होती थी और आपको यहाँ पे बी अनुपात सी की वैल्यू दे रखी होती थी। तो नॉर्मली आप यहाँ पे निकाल लेते थे, लेकिन चीजें क्या हैं, चीजें यहाँ पे आपकी बिल्कुल चेंज हैं। इसका मतलब यहाँ पे हमको कुछ अलग करना पड़ेगा। ठीक है, तो ऐसे यहाँ पे चीजें हो नहीं पाएंगे, थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा मामला क्या है। तो देखो, हमको पहले ए अनुपात बी, हम लोग जब पहला वाला मेथड यूज करेंगे तो हम उसमें वही निकालेंगे, पहले ए अनुपात बी इसमें से कैसे निकाला जाए, जो आपको यहाँ पे जो स्टेप दे रखा है, उसी तरह बी अनुपात सी कैसे निकाला जाए, स्टेप दे रखा है। देखो सारी वैल्यू क्या है आपकी, सारी वैल्यू यहाँ पे आपको इक्वल दे रखी है। इसका मतलब हम यहाँ पे कर सकते हैं कि टू ए किसके बराबर है, आपका थ्री बी के बराबर है। तो आपको पता है कि सर ए हम ऐसे रख रहे हैं, इस बी को हम क्या करें, अपॉन में भेज दें, और जैसे इस बी को अपॉन में भेज देंगे तो यहाँ पे आपको पता सर तीन रहेगा और ए यहाँ पे मल्टीपल में, तो यहाँ कितना आ जाएगा, भाग में आ जाएगा। इसका मतलब जो ए बटा बी हम इसको लिख सकते हैं एक अनुपात बी लिख सकते हैं, और जब हम ए बटा बी को एक अनुपात बी लिख सकते हैं तो तीन बटा दो को क्या लिख सकते हैं, तीन अनुपात दो लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ए अनुपात बी हमको पता चल गया। ठीक है, अब देखो यहाँ पे बी अनुपात सी, यानी कि हमको बी अनुपात सी भी निकालना है, तो थ्री बी इक्वल टू क्या करते हैं हम लोग, फोर सी, क्योंकि सारी वैल्यू क्या है आपस में इक्वल है। ठीक है, तो यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ करेंगे तो बी बाई सी हो जाएगा और यहाँ पे कितना हो जाएगा, फोर बाई थ्री हो जाएगा। और जब हम अनुपात में लिखेंगे तो आपको पता है सर बी बी बटे सी को हम लिख सकते हैं बी अनुपात सी लिख सकते हैं, उसी तरह यहाँ पे भी लिख सकते हैं चीजें।
ठीक है, तो अब यहाँ पे जो प्रोसीजर बना वो आप आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, तो आप इसको कई मेथड से लगाए होंगे, यानी कि आपने कई मेथड से सीखा होगा, आपने यहाँ पे सर्कल बना के इसको ए अनुपात बी अनुपात सी निकाला होगा। ठीक है, तो कई मेथड इसके हैं, हम यहाँ पे बिल्कुल आपको इसमें ही आपको बिल्कुल हम इजी मेथड बताएंगे ए अनुपात बी अनुपात सी निकालने का। यानी कि जब आपके सामने ए अनुपात बी दिया हो और बी अनुपात सी दिया हो और आपसे कहा जाए कि ए अनुपात बी अनुपात सी आपको निकालना हो, तब कितना आसानी से आप करिएगा उसको थोड़ा सोचिएगा, लेकिन थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा और प्रैक्टिस भी आपको चाहिए। तो देखो जो इसका जो पहला नंबर है, समझिएगा, इसका जो पहला नंबर है यहाँ पे कितना थ्री है और यहाँ जो पहला नंबर फोर, इनको आप आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आ जाएगा, आप कहेंगे ट्वेल्व आ जाएगा। ठीक है, आपने इसका पहला इसका पहले से आपने मल्टीप्लाई किया, लेकिन जो इसका जो दूसरा है, इस दूसरे को पहले आपको इससे भी करना है मल्टीप्लाई, देन उसके बाद आपको इससे भी करना है। तो पहले दो को हम मल्टीप्लाई करेंगे चार से, कितना आ जाएगा, आठ हो जाएगा। उसके बाद इस दो का मल्टीप्लाई हमको तीन से भी करना है, कितना हो जाएगा, छः आ जाएगा। तो आप किसी भी मेथड से निकालिए तो आपका जो आंसर आने वाला है वो प्रॉपर यही है। ठीक है, अब यहाँ पे चीज़ें आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी थोड़ा सा इसको आप सॉल्व भी कर सकते हैं। अब इसमें हम सारी चीज़ को दो से काट सकते हैं। जब इसको हम सारी चीज़ को दो से काटेंगे कितना आ जाएगा, यहाँ पे छः आ जाएगा, और आठ को काटेंगे तो यहाँ पे चार आ जाएगा, इसको काटेंगे तो यहाँ पे तीन आएगा। तो इसका मतलब ए अनुपात बी अनुपात सी आपका कितना होगा, छः अनुपात चार अनुपात तीन होगा, जो कि इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये तो थोड़ा सा बड़ा मेथड यानी कि टाइम टेकन वाला मेथड है, हमको तो जल्दी से करना है। अब देखो जल्दी से इसको कैसे करेंगे, आपको निकालना, आपको दिया क्या है, आपको दिया है टू ए बराबर दे रखा है थ्री बी बराबर दे रखा है फोर सी, तो आपको निकालना क्या है, ए अनुपात बी अनुपात सी निकालना है। मैं फिर से रिपीट करूंगा, जब आपको इस तरह की कोई कंडीशन दी जाए, समझिएगा, जब इस तरह की कंडीशन दी जाएगी तो उसी में से केवल ये फॉर्मेट लगेगा, सब में आप फॉर्मेट अप्लाई नहीं कर सकते। ठीक है, तो हमको ये चीज दे रखा है तो हम इसको यहाँ पे नोट डाउन कर लेते हैं। कितना है, टू ए बराबर कितना है, थ्री बी बराबर कितना है आपका फोर सी है। वो आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है ए अनुपात बी अनुपात सी आपको निकालना है। ठीक है, तो जब इस तरह की चीजें दी जाए और आपसे ये निकालने के लिए पूछा कहा जाए तो आपको करना क्या है, आपको देखो पहले यहाँ पे आपको पता है स्टार्टिंग में जो हम लिखते हैं वो ए का अनुपात लिखते हैं, तो हमको पहले ए का अनुपात निकालना है। तो ए का अनुपात निकालने के लिए ए वाला नंबर क्या करिए, आप छुपा लीजिए। जब इसको छुपा लेंगे तो आपके सामने क्या बचेगा, यहाँ पे थ्री बी बचेगा और यहाँ पे क्या बचेगा आपके सामने फोर सी बचेगा। ठीक है, एक ए वाला आपने छुपा लिया तो थ्री का मल्टीप्लाई कर क्या कर दीजिए, फोर से कर दीजिए, कितना आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। अब किसका निकालेंगे, आप निकालेंगे, आप बी का निकालेंगे, और जब बी का निकालना तो बी वाला छुपा लीजिए, तो फोर का मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, ए वाले से कर देंगे, यानी कितना टू है तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, एट हो जाएगा। अब किसका निकालना, अब आपको सी वाले का निकालना है, तो सी वाले का निकालना तो सी वाले को छुपा लीजिए, ए और बी को आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए उसके गुणांक हो, और तीन का मल्टीप्लाई दो से करेंगे कितना आएगा, छः आ जाएगा। अब इसको थोड़ा सा हम सरल कर लेंगे, दो से कट रहा सारे नंबर, दो से काट देंगे तो आपके सामने चीज़ें ये आ जाएंगी।
ठीक है, तो देखो जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये बहुत आसान है, ये मुश्किल से जो आपको लगेगा 10 सेकंड के लिए आपका आंसर आ जाएगा और ये कई एग्जाम में देखा गया है। अब ये मैं ये आपसे ये नहीं कहूँगा ये आपके सीजीएल में आता है, ये आपके एमटीएस में और रेलवे ग्रुप डी में और आप कह सकते हैं एनटीपीसी में ये क्वेश्चन इस तरह के कई बार आते हैं। ठीक है, हम लोगों की आदत जो होती है निकालने की, कौन सी आदत होती है, हमको जब ए अनुपात बी दिया जाता है और बी अनुपात सी दिया जाता है तो हमको आदत होती है ए अनुपात बी अनुपात सी निकालने का, लेकिन जब इस तरह का पैटर्न बना दिया जाता है तो हम लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो बस इसी तरह आपको पैटर्न समझना है कि मामला है क्या, उसके अकॉर्डिंग सारी चीजें निकल आएंगी। तो उम्मीद कर रहे हैं आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छा समझ आया होगा। तो आ एक क्वेश्चन मैं आपके लिए होमवर्क के लिए दे रहा हूँ, इस चीज को आप ट्राई करिएगा, इसका आंसर आप कमेंट में जरूर बताइएगा। यानी कि इसमें क्या दे रखा है, फाइव ए बराबर सेवन बी बराबर आपको टू सी दे रखा है, तो आपको ए अनुपात बी अनुपात सी निकालना है। डायरेक्ट कैसे निकालना मैंने आपको बताया, जिसका आपको निकालना होगा अनुपात उसको छुपाइएगा, बाकी बचेगा दो का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। ठीक है, वीडियो समझ में ना आया हो फिर से जाके देखिएगा एक बार, सारी चीजें बिल्कुल समझ आ जाएगी। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।